एक दो तीन चार पाइश है तो वालो गाईS कैसे हैं सबी लोग आई होप आप सबी लोग अच्छा होंगे तो गाई फाइनली हमारा फर्स्ट प्रेमेंट है वह काफी दिनों के बाद हमारे पास आचुका है गाईS तो गाइस मुझे अपना फर्स्ट पेमेंट लेने में कितना टाइम लगा क्या-क्या दिक्कतों का समझे सामना करना पड़ा सारी चीज़े आपको इस वीडियो में बताऊँगा अगर आप हमारे चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर लिज तो तीन में वीडियो बनाने के बाद आपको इसकीप नहीं करना है उसमें लगातार आपको काम करते रहना उसमें आपको थोड़ा टाइम देना पड़ेगा थोड़ा पेसेंस रखना पड़ेगा इस तभी आप अपने चैनल पर अपना फर्स्ट पेमेंट उठाओगे इस थोड़ा सा पेसेंस तो रखना ही पड़ेगा तभी आप इसमें अपना फर्स्ट पेमेंट उठाओगे तो गईस जब मैंने अपना ये यूटूब चैनल उपन किया था मैं दीन में काम करता था, और सुबा और साम को YouTube वीडियो बना कर अपने YouTube चैनल पर अफलोड कर देते था मैंने पहले से ही 2-3 यूटुब चैनल बना लिये था और उसको डिलीट कर दिया था से कुछ समय के बाद कुस रीजल्ट नहीं दीकि जो झाशन में चैनल को डिलीट कर दिया था लेकिन पड़े करते रहोगा तो नृत शक्य काफी लंबे समय के काम किया और depreciation सवी मतने चैनल पर गाम को धीजह करने करनों लगभघर साल से बंद कुछ घ्यादा तब आप अपने फ़र्ष्ट पेमेंट उठा पाओगे तो गाईस मुझे फ़र्ष्ट पेमेंट लेने में कोई भी दिक्कत के सामना नहीं करना पड़ा तो गाईस मैंने अपने एडसेंस अकाउंट में इस बीए का बैंक अकाउंट लिंक किया होता उसका जो सीट कोड होता है उसे मैंने ऑनलाइन सेर्च करके उसमें डाला हुआ तो उसके बाद भी मुझे कोई भी दिक्कत का सामना करना नहीं पड़ा और गईस यूटूब किस तरी को पेमेंट रिलीज करने वाला एक दिन पहली आपको एक मैसेज दिए जाता है कि आपका पैसा इतना आने वाला है उसके बाद अगले दिन आपको पैसाथ आपक्के अकाउंट में सबसे पहले मैं आपको मेंसेज दिखा देता हूं जो मेरे में आया हो था यहां पर मैं आपको स्क्रीन सौट डाल दूँगा है आप देख पाऊगे कि मेरे में 120.46 डॉलर जो बने हो थे मेरे बैंक में आया हो थे बनने के लिए मेरे में 10,800 रुपए से भी ज्यादा कि 11,000 रुपए के करीब मेरे में बना हुआ था लेकिन 15% है जो यूटूब अपना टेक्स कार्ट लेता है उसके बाद बैंक वाले 45 रुपए कार्ट लेते हैं उसके बाद आपका जो पेमेंट हो आपके अकाउन में आता है तो है पर 120.46 6 $ मेरे में आया हुआ है अगर आप इसी इंड्यान रुपीज में و को आपको fix price बता नहीं चल पाए तो एक प्राइस के calculate करोगे तो यह को सही तो गाइस अभी मेरे पास 8000 रूपए मेरे पास में हैं और मैंने 1000 रूपए खर्च कर दिया हैं इस मेरे मेरे में 9600 रूपए के आजपास भी मेरा जो बैलेंस है वह आया हुआ था और आपने हैं पर मेसेज भी देख लिए होगा बैंक के तरफ से मेरे को जो मेसेज आया हुआ थो तो गाइस इतना बैलने से मेरे में आया हुआ था जो मेरा फ़र्श प्रेमेंट है वो आया हुआ है तो गाइस आय वर्फ आपको यह वीडियो काफी मोटीवेट करेगा आपको वीटूब बनाने के लिए जाएस आपको यह वीडियो अच्छा ला हो तो वीडियो का लगिक और चैनल को सब्सक्राइब जिरू कल देजी का चालिए मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाए